चोतिस शास्त्र की विभिन शाखाओं में एक हस्त रेखा शास्त्र हमें हाथ की रेखाओं का ग्यान बताता है इसके माध्यम से हाथ की रेखाओं को पढ़कर भविश्य की संकेत जाने जा सकते हैं हतेली में कई परकार की रेखाओं होती हैं जिनमें भाग रेखा, हिटदे रेखा, जीवन रेखा, विभाग की रेखा, आदिक प्रमुक इनके लावा हतेली पर कुछ शुब अशुब चिन्न भी होते हैं आपको बता दें हस्तरए का शास्त के नुजार हमारी हतेली पर ऐसे कई निशान होते हैं तो छोटी छोटी रेखाओं के मिले या टक्राने से बनते हैं इन में कुछ निशान हमें अशुव फल पड़ान करते हैं किन्तो कुछ बेहद अशुभ होते हैं एम अक्षर का निशान या स्टार या कुछ और खास इस्तिती में चक्र का निशान जहां हतेली के कुछ शुब निशानों में माने जाते हैं वहीं कुछ ऐसे निशान भी हैं जो हर परिस्तिती में बेहद अशुब इस्तितियां लाते हैं आज हम आपको हतेली के ऐसे अशुब निशान क्रोस के बारे में बताने जा रही हैं आपको बता दें एक बार दो रेखाएं जब एक दूजे के साथ कटती हैं तब यह निशान बनता है यूँ तो हमारे हाथ में अंगिनत रेखाए होती हैं जो क्रोस का निशान बनाती है ले प्राशा खत्रा और कभी कभी जीवन में संकट का संकेत देता है प्रोस की लक्षन विभिन परवतों और रेखाओं की स्थिति पर निर्भर करते हैं जोतिश शास्त के नुसार सिकंदर महान के हातों में इस तरहे के चिन देखे गए थे सिकंदर की हतेली के अलावा यह चिन शायद ही किसी की हतेली में पाया गया अनुमान लगाया गया था कि इस दुनिया में केवल तीन प्रतिशत लोगों के हातों में यह चिन पाये गए हैं जिन व्यक्तियों के दौनों हातों में यह रेखाए होती हैं वो बड़े काम करने वाले परसिद व्यक्ति होते हैं यह उन लोगों मैंसे होते हैं जिन्हें मरने के बाद भी याद किया जाता है। नेक्स्ट नाइन स्पिरिचल से आकाश की रपार्ट।